Hello friends, welcome to commerce lectures. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्व बिजनेस स्टडीज़ का एक topic staffing and human resource management H R M. तो एच आर एम जो है आपके लिए न्यू टर्मिनोलॉजी है एक, मैं इसका मीनिंग आपको बता देती हूँ। ह्यूमन से तो आप समझते हैं क्या होते हैं ह्यूमन बींग्स, तो ह्यूमन रिसोर्सेज क्या होते हैं हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में, हमारे एम्प्लॉयज़, हमारे एम्प्लॉयज़ जो होते हैं हम उनको ह्यूमन रिसोर्सेज बोलते हैं। एंड मैनेजमेंट का मतलब होता है मैनेज करना। तो जब हम अपने ह्यूमन रिसोर्सेज यानी एम्प्लॉयज़ को मैनेज करते हैं, this is human resource management. जैसे हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन में फाइनेंस को मैनेज करते हैं, प्रॉफिट को, अर्निंग्स को, इन सब चीज़ों को मैनेज करते हैं, इसी तरह ह्यूमन रिसोर्सेज यानी एम्प्लॉयज़ को भी मैनेज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो एच आर एम एक्चुअली है क्या? This is a part of management process. ये मैनेजमेंट का एक प्रोसेस के अंदर ही इंक्लूड होता है, ठीक है, उसका पार्ट है ये एक मैनेजमेंट का। बहुत सारी चीज़ों को मैनेज किया जाता है एक, एक ऑर्गेनाइजेशन में। इसी तरह एक human resource management भी है जिसमें क्या किया जाता है, ह्यूमंस को मैनेज किया जाता है, एम्प्लॉयज़ को मैनेज किया जाता है। तो एक HR manager, human resource manager क्या करता है, he manages the human resources in such a way that they contribute towards achieving organizational goals. So एक एचआर मैनेजर क्या करता है, हमारे ह्यूमन रिसोर्सेज यानी एम्प्लॉयज़ को इस तरह से मैनेज करता है, उनके ग्रीवियंसेस को, उनके प्रॉब्लम्स को इस तरह हैंडल करेगा, उनको इस तरह मोटिवेट करेगा कि ह्यूमन रिसोर्सेज क्या करेंगे, they will contribute towards achieving organizational goal. वो हमारा ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल है उसको अचीव करने में हमारी हेल्प करेंगे हमारे ह्यूमन रिसोर्सेज यानी हमारे एम्प्लॉयज़। आगे हम पढ़ते हैं, अगर आपकी एक स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, तो ये एचआरएम डिपार्टमेंट आपका नहीं होता है, human resource management नहीं होता है, वो सारे फंक्शंस कौन परफॉर्म करता है, स्टाफिंग फंक्शन में परफॉर्म किए जाते हैं। अभी पीछे हमने स्टाफिंग फंक्शन पढ़ा था कि कैसे लोगों को जो है, इंडिविजुअल्स को जो है हम रिक्रूटमेंट करते हैं, सिलेक्शन करते हैं, तो ये सब जो है लाइन मैनेजर परफॉर्म करते हैं, as a staffing function perform करते हैं स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन में। बट अगर आपकी एक लार्ज ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, तो क्या होगा, आपको एक अलग से डिपार्टमेंट बनाना पड़ेगा, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, ठीक है, यानी ह्यूमंस को मैनेज करने के लिए एक अलग से डिपार्टमेंट, सेपरेट डिपार्टमेंट बनाना पड़ेगा। Staffing is a part of HRM. Human resource management जो होगा, जो आपका डिपार्टमेंट होगा, उसमें स्टाफिंग एक छोटा सा फंक्शन परफॉर्म किया जाएगा, ठीक है, रिक्रूटमेंट यानी रिक्रूटमेंट की जाएगी जो, ठीक है, वो किसके अंदर आएगा आपका, एच आर डी के अंदर।
आगे बढ़ते हैं। Present concept of H R M human resource management का प्रेजेंट कंसेप्ट क्या है? आजकल क्या क्या हो रहा है? क्या क्या चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड हो चुकी है? क्योंकि पहले क्या था? सिर्फ़ स्टाफिंग परफॉर्म किया जाता था। पहले देखो, सिर्फ़ स्टाफिंग परफॉर्म किया जाता था, यानी क्या था? सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है आपके जो वैकेंट जॉब पोजीशंस होते थे, उनको फिल किया जाता था। That's it इसके अलावा कुछ नहीं। बट बट अभी जो है मॉडर्न कंसेप्ट आ गया है, उसके अंदर बहुत ज़रूरी हो गया है ह्यूमन रिसोर्स को एम्प्लॉयज़ को मैनेज करना। तो इसके अंदर क्या क्या चीज़ें करी जाती है, सब मैंने लिखी है एक्सप्लेन अभी कर देती हूँ। First is determine the number and type of employees required. Human resource managers क्या करते हैं? डिटरमाइन करते हैं एस्टिमेशन लगाते हैं हमें कितने नंबर यानी how many employees हमें कितने एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है। टाइप ऑफ़ एम्प्लॉयज़ किस किस टाइप के एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है। सपोज़ आपका एक स्कूल है तो आपको स्वीपर्स चाहिए या आपको एक टीचर्स चाहिए, ठीक है, या क्लरिकल जॉब के लिए चाहिए तो वो टाइप जो है कौन पता लगाएगा? human resource management या मैनेजर। रिक्रूटमेंट देंगे। अभी आपको पता लग गया है कि number and type of employees कितने की ज़रूरत है तो रिक्रूटमेंट देने का काम भी किसका होता है? रिक्रूटमेंट करने का काम एचआरएम का ही काम होता है। एडवर्टीजमेंट वगैरह देंगे, ठीक है। Motivate people to apply for job और लोगों को इंडिविजुअल्स को मोटिवेट करेंगे कि आप हमारे ऑर्गेनाइजेशन में जॉब है, उसके लिए अप्लाई करें। फिर जितने लोगों ने अप्लाई करा है एचआर का आगे क्या काम होता है? सिलेक्शन ऑफ़ बेस्ट एम्प्लॉय जो रिक्रूटमेंट के बाद जितने भी लोगों ने अप्लाई किया था, उसमें से बेस्ट एम्प्लॉय सेलेक्ट करने का काम भी किसका होता है? एचआरएम का। एम्प्लॉय जब जॉब लग जाएँगे, उनकी प्लेसमेंट हो जाएगी तो उनकी ट्रेनिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके स्किल्स डेवलप करने की ऑफ़ एम्प्लॉयज़ के स्किल्स डेवलप करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? वो भी एचआरएम की है। Performance appraisal time to time check करते रहना कि वो अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं जॉब या नहीं कर रहे हैं, ठीक से कर रहे हैं काम फीडबैक देना, ये भी इसका काम होता है एचआरएम का। उनको मोटिवेट करते रहना टाइमली ताकि वो अपना बेस्ट दें बेस्ट एफर्ट्स लगाएँ इंसेंटिव्स देके, चाहे वो फाइनेंशियल इंसेंटिव्स हो, चाहे नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स हो, उनको कंपेंसेट करें रिवॉर्ड करें एम्प्लॉयज़ को, ठीक है, ये सारे क्या है आपके एचआरएम के जो है काम है, आपके एचआर मैनेजर के ये काम है बट ये जो है प्रेजेंट कंसेप्ट में है ट्रेडिशनल कंसेप्ट में ऐसा कुछ नहीं।